200 नंबर का सीजीएल का पेपर आएगा। अभी मेरे पास छह महीने हैं, तो मैं इस चक्कर में बिल्कुल भी नहीं पढ़ूंगा कि मुझे गणित GS के अंदर 50 में 50 स्कोर लाना है, नहीं। मैं GS के अंदर एक एवरेज प्रिपरेशन करूंगा, एक एवरेज प्रिपरेशन मेरी GS के अंदर रहेगी, ठीक है। और उस एवरेज प्रिपरेशन से मेरे को 25 से लेकर के 35 मार्क्स तक भी अगर नंबर आ जाए तो बहुत बड़ी बात है, 50 आ जाए तो अच्छी बात है। क्योंकि GS में अगर मैंने बहुत ज्यादा घंटे भी दे दिए, मैं मान के चलता हूं कि अगर मैं 100% टाइम जो बताया मैंने दे रहा था, अगर मैंने 200 भी कर दिया तो इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि आपके 50 में 50 आ जाए। मैं सबसे पहले GS पे ही बात कर लेता हूं। अगर आपने 100% टाइम अगर आप दे रहे थे और उसको डबल भी कर दिया और आप सोच रहे हो कि GS में आपके 50 में 50 आ जाएंगे, तो नहीं। हो सकता है कि आपने जितनी तैयारी पहले की थी उसके बेसिस पे भी 25 और 35 के बीच में मार्क्स आ रहे थे और उसके बाद भी इतने ही मार्क्स आ रहे। तो अभी आपके पास छह महीने हैं, तो अगर मैं GS की बात करूं कि आपको GS की तैयारी करनी है, तो अब एक ही तरीका है कि आप किसी भी अच्छे टीचर जो आपको लगता है जिसने बहुत डिटेल में पढ़ा रखा है उसके नोट्स ले लीजिए। सिर्फ GS की अगर मैं बात करूं तो किसी भी टीचर के नोट्स ले लीजिए। अगर आपको लगता है कि नहीं मेरे को नोट्स से ज्यादा समझ में नहीं आ रहा है या मुझे ये पता नहीं चल पा रहा कि कैसे पढ़ना है, तो आप किसी भी टीचर की यूट्यूब पे, यानी कि वाईटी पे स्ट्रेटेजी बता रहा हूं, वो अभी के हिसाब से बता रहा हूं कि भाई GS नोट्स के लिए आप 10 दिन किसी भी टीचर की वाईटी पे क्लास करके देख लीजिए कि GS पढ़ने का तरीका क्या। वैसे मैं ये मानता हूं कि मान लेते हैं कि आपने नोट्स से पॉलिटी खत्म किया और नोट्स से पॉलिटी खत्म करने के बाद अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर पा रहे हो तो समझ लो कि आपने ठीक पढ़ा है। क्योंकि GS भी उस ज्योमेट्री की तरह है कि खाली अगर आपने थ्योरम सीख ली और आप सोचो कि आप कर जाओगे, नहीं। मैं ऐसे बहुत बच्चों को जानता हूं जिन्होंने पूरी लक्ष्मीकांत ऐसे ऐसे करके रंग दी और उनसे चार सवाल पूछो तो नहीं बन पाते, क्योंकि लर्न करना पड़ेगा, सिर्फ पढ़ने से काम नहीं चलेगा। आपने नोट्स देखा और टिक कर दिया, पेपर में आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। अप्लाई करने के लिए जरूरी है GS की भी प्रैक्टिस की जरूरत है। इसीलिए कहा जाता है कि प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस करो। अगर आप कंप्लीट प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस कर लेते हो ना पूरे GS का, तो आप मान के चलो कि 10 12 15 मार्क्स तो आपके वहीं से आ जाएंगे। जरूरी नहीं है एज it is सवाल आए, बट हाँ सवालों में लिंक तो होता है ना। जब आप किसी सवाल को पढ़ते हो तो उसके नीचे जो उसका एक्सप्लेनेशन होता है, कई बार वहीं से सवाल बन जाता है। और अब तो घटना चक्र की किताबें इतनी अच्छी हैं प्रैक्टिस के लिए, आप ले सकते हो, हिंदी मीडियम में भी अवेलेबल है, इंग्लिश मीडियम में भी अवेलेबल है, अगर आपको GS की प्रैक्टिस करनी है तो, ठीक है। तो मैं ये कह रहा था कि GS की अभी तैयारी अगर सच में सिक्स मंथ्स है तो मैं कहूंगा कि दो से तीन मंथ सिर्फ नोट्स पढ़ो, दो से तीन घंटे पर डे नोट्स पढ़ो, नोट्स पढ़ो, और एक दिन छोड़ के एक दिन एक घंटा कम से कम प्रैक्टिस। अगर आपने GS का सिलेबस खत्म करने की सोच ली और आपने क्लास लेना चालू कर दिया तो ये पूरा साल निकल जाएगा। एक नंबर का तो फंसेगा नहीं उसमें से, मैं इस बात की गारंटी लिख के दे सकता हूं। वरना कोई बच्चा मुझे आके बता दे कि मैंने GS इस टीचर से पढ़ी थी और एज it is सवाल आ गए, मैंने पांच बार सीजीएल निकाला है, बहुत बेहतर से समझता हूं कि GS में सीजीएल में क्या पूछा जाता है और लोग क्या पढ़ाते हैं। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं एक नंबर का भी फंस जाए तो फंसेगा भी तो वो जो आपको ऑलरेडी आता होगा, जो आपको पहले से आता होगा। चैलेंज के साथ कह रहा हूं, इसीलिए रिक्वेस्ट भी कर रहा हूं और हाथ जोड़ के कि सच में अगर सीजीएल निकाल।